के सफ़र में सब्र ने हाथ थाम लिया, सबात पाने के सफ़र में सब्र ने हाथ थाम लिया। कुछ यूँ रही मुलाकात हमारी कि तुमसे मिलना और तुमसे बिछड़ना, तुमसे मिलना और तुमसे बिछड़ना, एहसास मोहब्बत की ख्वाहिशें करते रहना और एहसास तन्हाई का मुस्तकबिल साथ होना मुझे ज़िंदगी की हकीकत से रूबरू करा गई। ऐ नाज़, ऐ नाज़, होती रात अंधेरी जितनी गहरी, होती रात अंधेरी जितनी गहरी, आती याद जहन में उतनी संगीन। तो आए जो फिर सुबह ना हासिल हसरतें लिए, तो आए जो फिर सुबह ना हासिल हसरतें लिए, दरवाज़ा बंद और दरीचों पे पर्दा रखना। हम बैठे हों एक कमरे में बाहों में बाहें डाले, हम बैठे हों एक कमरे में बाहों में बाहें डाले, एक दूसरे की उंगलियों में उंगलियां फंसाते, निगाहों में भी बातें करते। हम बैठे हों एक कमरे में। तुम फिर से वही गाना लगाते जिसके अल्फाजों में कुछ कुछ हमारी कहानी होती। फिर उसी गाने में मेरा हाथ थाम के मदहोश लहरों के जैसे थिरकते और खिलखिला के हंसते। हम बैठे हों एक कमरे में। मैं तुम्हारी गोद में सर रखती तो तुम मेरी जुल्फ़ें सहलाते, मैं तुम्हारी गोद में सर रखती तो तुम मेरी जुल्फ़ें सहलाते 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 अपने दिल की सारी बातें करते। तुम बताते कि किस चीज़ से तुम्हें बेहद खुशी मिलती है, तो कौन सी वो चीज़ है जो तुम्हें अंदर से डराती है, या वो कौन से ऐसे बचपन की एक याद है जो तुम्हें आज भी मनमोहित कर देती है, या वो कौन सी ऐसी राज है जो तुमने कभी किसी को नहीं बताया। हम बैठे हो एक कमरे में और तुम ढेरों बातें करते हो और मैं टकटकी निगाहों से तुम्हें देखती रहती। और जो अगर तुम्हें कोई याद पुरानी करती परेशान, जो अगर तुम्हें कोई याद करती पुरानी परेशान, तो तुम्हें गले से लगाती और थाम के बोलती मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। क्योंकि हम बैठे हों एक कमरे में बाहों में बाहें डाले, निगाहों में एक दूसरे को भरते, खामोशी में भी बातें करते। हम बैठे हों एक कमरे में। तो मैंने लिखा था कि क्या खूब है, क्या खूब है एक गहरी नींद और बेशुमार सुकून, एक गहरी नींद और बेशुमार सुकून की ख्वाहिश है ज़िंदगी से, जिसका एहतियात हो पाना मुमकिन है मौत से।
सफ़र में ये कौन सा मोड़ ले रहे हो, दिल से उतर अल्फाज बन रहे हो। कहीं ऐसा ना हो कि डगर जो ज़िंदगी से लंबी होनी हो वो कागज़ों में ही सीमित हो जाए।
क्या बात है।